Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu and Kashmir SET Paper 1 preparation में यूनिट नंबर 2 Research Aptitude का चैप्टर 4 आज हम कवर करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे रिसर्च के डिफरेंट स्टेप्स को। हम सब ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि रिसर्च क्या होता है, एक सिस्टमैटिक प्रोसेस होता है, एक सिस्टम के साथ, एक एनालिसिस के साथ रिसर्च को किया जाना चाहिए। वैसे ही रिसर्च में कुछ स्टेप्स होते हैं जिनको अगर हम अच्छे से फॉलो करेंगे तभी हमारा रिसर्च सक्सेसफुल हो सकता है। तो वही स्टेप्स आज हम पढ़ेंगे जो कि एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि jammu kashmir SET exam को क्वालिफाई करने के लिए पेपर 1 preparation पर आपको बहुत ध्यान देना है। सो, इसमें आपको स्मार्ट preparation कैसे करना है, कैसे आप लोग 75 प्लस स्कोर कर सकते हो, इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है जिसमें आपको Full Syllabus Video Lectures हम प्रोवाइड करवाते हैं। सो एग्जामिनेशन से पहले आपका पूरा सिलेबस कवर करवाने की 100% श्योरिटी मैं देती हूँ। हर एक वीडियो लेक्चर में smart tricks और शॉर्ट ट्रिक्स के साथ आपको बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवा दिए जाएंगे। फुल सिलेबस नोट्स यहाँ पर आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में हम प्रोवाइड करवाते हैं, जिसको बहुत ही आसानी से आप सभी अपने मोबाइल फोन में भी डाउनलोड करके कभी भी कहीं पर पढ़ सकते हो। Full Syllabus Mock test में कंप्लीट 10 यूनिट्स को कवर किया गया है, जिसमें से एज इट इज क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एंड इस मॉक टेस्ट से आपको एक क्लियर आइडिया ये भी हो जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चंस इस पेपर में पूछे जाते हैं। इसके अलावा previous year questions with solution हम आपको देते हैं, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में रिपीट होते हैं, कैसे आपने करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई करना है और एग्जाम का क्या लेवल है। इसके अलावा 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक, जिसमें हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करवाई जाती है। एंड अगर आपके कोई कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो 2000 एमसीक्यू पीडीएफ में आपके वो कॉन्सेप्ट में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, इस चीज की भी मैं आपको श्योरिटी देती हूँ। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर आप जल्दी से कांटेक्ट कर लीजिए। इसको ज्वाइन करने के लिए सिर्फ आपको एक ही बार फीस देनी है, वो भी सिर्फ 2000 रुपए। जब तक आपका ये एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आप इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हो, सिर्फ एक ही बार ये फीस आपको देनी है। इसके अलावा फ्री वीडियोस चाहते हो, कोर्स की फीस पे करने से पहले एक्सेस चाहते हो, तो आप लोग ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे आपको सर्च बार में कोर्स का नाम लिखना है, कोर्स का ओवरव्यू आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप इसका पूरी जानकारी ले सकते हो। कंटेंट सेक्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने पेपर 1 का कंप्लीट सिलेबस है, मॉक टेस्ट है, 2000 एमसीक्यू पीडीएफ है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, जिसमें आपको टेस्ट भी मिल जाएंगे, वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे और एक पीडीएफ फाइल मिल जाएगी जिसमें कंप्लीट आपको यहाँ पर नोट्स हम प्रोवाइड करवाते हैं इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में। जैसे अगर हम रिसर्च की बात करें, आप देख सकते हो थियोरी लेक्चर्स अवेलेबल है, एमसीक्यूज लेक्चर्स अवेलेबल है, नोट्स और टेस्ट सीरीज यहाँ पर हम आपको एग्जाम के लेवल के हिसाब से प्रोवाइड करवाते हैं। सो आज ही गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कांटेक्ट कीजिए एंड इस कोर्स का बेनिफिट उठाइए।
उसके बाद आप लोगों को वहाँ पे रिसर्च करनी होगी। तो मैंने आप लोगों को इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया था कि रिसर्च क्या है। रिसर्च एक हमारे पास सिस्टमैटिक प्रोसेस है एंड ये एक स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस है।
इसमें जो भी काम होता है उसका एक प्री डिफाइंड स्ट्रक्चर होता है, हमें हमेशा उसी को फॉलो करना होता है, ठीक है। सो यहाँ पे हम देखेंगे कि किस स्ट्रक्चर को रिसर्च एग्जैक्टली फॉलो करता है। एंड इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके एंड में मैंने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है एंड उसका आंसर इस कंप्लीट वीडियो पर ही बेस्ड होगा। उसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा स्टूडेंट्स, ठीक है। सो यहाँ पे स्टेप्स में सबसे पहले आता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। अब जैसे आप लोगों का अगर पीएचडी में एडमिशन हो जाता है तो आप लोगों को रिसर्च करना होगा, ठीक है। सो रिसर्च करने के लिए आप लोगों को एक प्रॉब्लम पता होनी चाहिए, एक प्रॉब्लम आप लोगों के सामने होनी चाहिए कि आप लोग किसका सॉल्यूशन ढूंढना चाहते हैं, किस टॉपिक पर रिसर्च करना चाहते हैं। तो ये बोला गया है सबसे पहले आप लोगों को आइडेंटिफाई करना है रिसर्च के प्रॉब्लम को। दूसरा बोला गया है फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, यानी कि प्रॉब्लम आप लोगों के सामने आ गई, उसके बाद आप लोग क्या करोगे, उसके बाद आप लोग अनुमान लगाओगे, आप लोग गेस करोगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आई है एंड इसका हम कैसे सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। सो, ये हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करना, उसको जनरेट करना, ये भी रिसर्च प्रोसेस का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तीसरा आता है रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर, यानी कि जो रिलेटेड लिटरेचर है, जैसे कि कोई प्रॉब्लम हम लोगों को मिली है, उस उस प्रॉब्लम पे पहले भी हो सकता है कि किसी पर्सन ने, किसी रिसर्चर ने कुछ चीज़ ढूंढने की कोशिश की हो, ठीक है। सो जो हमारा टॉपिक है उससे रिलेटेड जो भी लिटरेचर्स पहले ऐड किए गए हैं उनको देखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एंड ये सब चीज़ों का एक रियल लाइफ एग्जाम्पल भी मैं आपको दूंगी आगे, ठीक है। नेक्स्ट है preparation of research design. So research design की कौन से स्टेप्स हम लोग फॉलो करने वाले हैं, सबसे पहले हम रिसर्च के लिए कहाँ जाएंगे, ठीक है, दूसरा प्रोसेस क्या होगा, तीसरा प्रोसेस क्या होगा। अगर मान लीजिए ये शुरू के तीन जो हमारे आइडियाज़ थे वो काम नहीं करेंगे तो हम उसके बाद फोर्थ आइडिया कौन सा यूज़ करेंगे, ये सब चीज़ें आती है रिसर्च डिज़ाइन के अंदर। यानी कि हमें एग्जैक्टली रिसर्च को शुरू करने से पहले रिसर्च का बेसिक डिज़ाइन अपने माइंड में रखना पड़ता है, बिल्कुल रेडी रखना पड़ता है। इसको हम लोग ब्लूप्रिंट भी बोल सकते हैं अपने रिसर्च का, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं एंड एग्जाम में रिसर्च डिज़ाइन से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। नेक्स्ट आता है एक्चुअल एक्सपेरिमेंट्स, एक्सपेरिमेंटेशन। सो जो एक्चुअल में हम लोग एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, अब जैसे ये प्रॉब्लम है, इसका हम लोगों ने पहले अनुमान लगा लिया, उसके बाद हम लोग सॉल्यूशन को फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट्स करेंगे। अपनी तरफ से बहुत सारे जो है फॉर्मूलाज को, बहुत सारी चीज़ों को यूज़ करेंगे, that is called actual experimentation. उसके बाद जो भी हमारा रिजल्ट होगा एंड डिस्कशन होगी उसको हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे एंड देन कंक्लूजन पे हम लोग जाएंगे, ठीक है, कि फाइनली हमने क्या कंक्लूड किया है, ऊपर दिए गए सिक्स स्टेप्स में से हम लोगों ने क्या क्या सीखा एंड क्या क्या हमने वहाँ से समझा है, उन सब चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कंक्लूड करते हैं।
ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले स्टेप से, जो कि है आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। तो यहाँ पे ये बोला गया है formulation of the problem means defining the problem precisely, यानी कि जो भी प्रॉब्लम है उस चीज़ को हम लोग डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे कि ये प्रॉब्लम क्यों आई है, ठीक है, इस प्रॉब्लम होने का क्या रीज़न है एंड किस तरह से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये सब चीज़ों के बारे में हमें पता होना चाहिए। ठीक है, in other words a problem defined is a half solve, यानी कि अगर प्रॉब्लम की डेफिनेशन को, उसके रीज़न को हम लोग अच्छे से समझ जाते हैं तो इसका मतलब ये माना जाता है रिसर्च में कि हमने आधी प्रॉब्लम को तो पहले ही सॉल्व कर लिया है। ठीक है, एंड रिसर्च प्रॉब्लम्स बेसिकली दो टाइप के होते हैं। पहला होता है those which relate to state of the nature, ठीक है, एंड दूसरी होती है which relate to relationship between the variables. And जो रिसर्च होती है that must first decide the general area of the interest. अब जैसे कि मान लीजिए आप लोगों के पास, आप लोगों का जो पेपर टू होता है उसी से रिलेटेड आप लोगों को रिसर्च टॉपिक सेलेक्ट करना होता है, तो सबसे पहले आप लोगों को अपने रिसर्च का जनरल एरिया पता होना चाहिए। ठीक है, जनरल एरिया का पता होना चाहिए, जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है एंड आप लोग सच में उसकी इंक्वायरी करने में इंटरेस्टेड हो, वो चीज़ें आपको सेलेक्ट करनी है। ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे ये बोला गया है कि सबसे पहले तो आप लोगों को जो प्रॉब्लम है उसको डिटेल में समझना है, उसकी डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को होनी चाहिए। ठीक है, एंड उसके बाद आप लोगों को रीफ्रेज करना है सेम चीज़ को इनटू सम मीनिंगफुल टर्म्स, ताकि आप लोग किसी को अगर समझाना चाहते हो, किसी के सामने अपनी प्रॉब्लम लेकर जाना चाहते हो, तो आप लोग उस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन कर सको। So research problem guides you in formulating the hypothesis and interpretation. And इसमें कुछ फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि हमारा कौन सा इंटरेस्ट है, किस सब्जेक्ट में हमें इंटरेस्ट है, अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स, यानी कि रिसर्च करने के लिए जो हमें फेलोशिप मिलती है वो इसलिए दी जाती है क्योंकि हम लोगों को बहुत सारे मतलब फील्ड वर्क करना पड़ता है, सर्वेज करने पड़ते हैं, इंटरव्यूज़ लेने पड़ते हैं, तो इसलिए फंड भी बहुत ज़रूरी होता है। एंड जो सोशियो इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस है हमारी स्टडी का, हमारे रिसर्च के टॉपिक का, उसके बारे में भी हम लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए। ये सब चीज़ें आती हैं आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम के अंदर। तो स्टूडेंट्स, एग्जाम में आप लोगों को क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं कि आप लोगों को एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो है रिसर्च में आप लोग जाने वाले हो एंड आप लोगों का एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वो रिसर्च के कौन से स्टेप में आप लोगों को पता होना चाहिए, तो उसका आंसर होगा कि वो फर्स्ट स्टेप में पता होना चाहिए। एंड फर्स्ट स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। ठीक है, इसको आप लोग फॉर्मुलेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम भी बोल सकते हो। मीनिंग सबका एक ही है, बस एग्जाम में डेफिनेशन या फिर जो ये स्टेटमेंट है इसका थोड़ा सा चेंज करके इसको लिखा हो सकता है। ठीक है, जैसे आइडेंटिफिकेशन की जगह मैंने अभी फॉर्मुलेशन बताया, कुछ और भी हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं formulation of hypothesis. So hypothesis का मतलब होता है अनुमान लगाना, ठीक है। सो इसको बोल सकते हैं हम डेवलपमेंट ऑफ हाइपोथेसिस, ठीक है। सो अगर हम लोगों को अपनी रिसर्च प्रॉब्लम पता चल जाती है एक बार, तो उसके बाद हम लोग अनुमान लगाना शुरू कर देते हैं कि कैसे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, क्या-क्या इसमें हम लोग स्टेप बाय स्टेप काम फॉलो करेंगे, एक रफ सा हम लोग डायग्राम बना देते हैं, ठीक है। सो एक टेंटेटिव अजम्पशन होता है which a researcher wants to test for its logical and logical और कंसिक्वेंसेस। तो ये हमेशा प्रिसाइज होना चाहिए एंड क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए, ठीक है। यानी कि जो भी हम लोग अनुमान लगाने वाले हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि उसको अपने मन तक रखिए, वो सिर्फ छोटी सी छोटी चीज़ों पे हम लोग अनुमान लगा सकते हैं एंड वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। एंड इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि जो हम हाइपोथेसिस अभी जनरेट कर रहे हैं, फॉर्मुलेट कर रहे हैं, वो हमारे रिसर्च प्रॉब्लम से ही बेस्ड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमारा रिसर्च का टॉपिक कुछ और है, रिसर्च की प्रॉब्लम कुछ और है एंड अनुमान लगाते लगाते हम लोग किसी और डायरेक्शन में चले जाएं, ठीक है। सो ये एक लॉजिकल रिलेशनशिप होता है बिटवीन वेरियस वेरिएबल्स, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर, यानी कि जो पहले से इसी से रिलेटेड और लोगों ने रिसर्च की है उन चीज़ों को हमें पता होना चाहिए, उन चीज़ों के बारे में भी हमें पढ़ना चाहिए, ठीक है। To give you a vivid picture of the whole research, you shall read various publications or surf the internet to become aware of the previous works already done. ठीक है। सो अगर मान लीजिए कोई टॉपिक ऐसा है जिसका अभी हम लोगों को ज़ीरो नॉलेज है, ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग इंटरनेट पे पहले सर्च करेंगे, बहुत टाइम लगता है इस प्रोसेस में भी, ठीक है। सो पहले हम लोग इंटरनेट में सर्च करेंगे कि क्या टॉपिक है, क्या क्या लोगों ने इसके बारे में रिसर्च किया है एंड क्या क्या उन लोगों ने सॉल्यूशन दिया है, ठीक है। इन सब चीज़ों को हम लोग ढूंढेंगे, उसके बाद ही हम लोग अगले स्टेप में जा सकते हैं। So in doing so it could spur an idea that can be the subject of your investigation. So इससे यहाँ पे ये बोला गया है कि आप लोगों को एक आइडिया मिल जाएगा एंड आप लोगों की जो रिसर्च है उसका एक सब्जेक्ट आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एंड ये स्टेप इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए मेरी प्रॉब्लम ए है, ठीक है, सो इस प्रॉब्लम पे मैंने सॉल्यूशन भी ढूंढ लिया, हाइपोथेसिस भी कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन जब हम अपनी थीसिस को फाइनलाइज करते हैं तो हमें पता चलता है कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ऑलरेडी जो है कोई रिसर्चर दे चुके हैं, तो वो हमारी पूरी स्टडी वेस्ट हो जाएगी। इसीलिए हम लोगों को पहले से ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि प्रीवियस वर्क में क्या-क्या चीज़ें ऐड की गई हैं। So the review of related literature can be taken from science books, magazines, journals, newspaper और इंटरनेट, ठीक है, या फिर प्रीवियस थीसिस जो होती हैं, वेरियस वेबसाइट्स ऐसी हैं जहाँ पे प्रीवियस जिन्होंने थीसिस बनाई है वो अपलोड की जाती हैं, तो आप लोग वहाँ से भी इस चीज़ को चेक कर सकते हो। नेक्स्ट आता है preparation of research design. So research design जो होता है ना स्टूडेंट्स, ये कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, रिसर्च डिज़ाइन का मतलब होता है कि हम स्टेप्स लिख देंगे कि सबसे पहले हम लोगों ने डेटा कहाँ से कलेक्ट करना है, प्रॉब्लम कहाँ से आई एंड कैसे हम इसका हाइपोथेसिस जनरेट करेंगे। ये सब चीज़ें रिसर्च डिज़ाइन के अंदर आती हैं। तो इसको हम लोग एक ब्लूप्रिंट भी बोलते हैं जिसके थ्रू हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं डेटा को, मेजर कर सकते हैं एंड उस डेटा को एनालाइज भी कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बोलूँ तो ये एक वर्क प्लान होता है हमारी पूरी स्टडी का। ठीक है, पूरी स्टडी का वर्क प्लान होता है रिसर्च डिजाइन में। नेक्स्ट टॉपिक आता है, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास एक्चुअल एक्सपेरिमेंटेशन। सो अभी तक हम लोगों ने डेटा कलेक्ट किया फोर स्टेप्स में, ठीक है, प्रॉब्लम जनरेट की, अनुमान लगाया, हाइपोथेसिस किया, ठीक है, प्रीवियस स्टडीज भी कर ली। अब समय आता है फिफ्थ स्टेप से कि हम लोग एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन शुरू कर दें कि प्रीवियस फोर स्टेप्स में हम लोगों ने जो जो चीज़ें कलेक्ट की हैं उन सभी चीज़ों को, उन सभी नॉलेज को, उन सभी डेटा को यहाँ पे यूज़ करने का जो है समय आ जाता है। ठीक है, so in actual experimentation you have to conduct an experiment to prove the validity of the hypothesis you have formulated. यानी कि प्रीवियस स्टेप्स में आप लोगों ने जितने भी हाइपोथेसिस जनरेट किए थे उनको फॉर्मुलेट करने का एंड उनको वैलिडेट करने का टाइम आ जाता है। तो जो जो अनुमान हमने लगाए थे अब हम देखेंगे कि क्या ये गेसेस हमारे करेक्ट थे या नहीं थे। तो यहाँ पे ये भी बोला जाता है कि अगर आप लोगों ने जो गेस किए हैं वो गलत हैं तो इसमें कोई बात नहीं होती है, ये एक रिसर्च का ही पार्ट होता है कि हमारे हाइपोथेसिस गलत होते ही हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं है आप लोगों ने अगर दस हाइपोथेसिस जनरेट किए हैं तो दस के दस हमेशा बिल्कुल ठीक हो, हो सकता है उसमें से एक दो ही ठीक हो, बाकी सब गलत हो, तो इसमें कोई इश्यूज नहीं होते हैं, ये एक पार्ट है रिसर्च का। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप आता है results and discussion. So research and result and discussion को रिसर्च का हार्ट बोला गया है। ठीक है, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने जितनी भी फाइंडिंग्स की थी, जितनी भी चीज़ें ढूंढी थी, जितना भी डेटा जनरेट किया था, ये उसका फाइनल रिजल्ट हमें बताता है। सो, इसमें हम लोग टेबल्स को भी यूज़ कर सकते हैं एंड ग्राफ्स को भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अपने रिजल्ट को किसी के सामने प्रेजेंट करना है तो हमें अगर हम टेबल्स ग्राफ्स के थ्रू प्रेजेंट करते हैं तो वो ईजिली अंडरस्टैंडेबल होता है। ठीक है, सो आप लोग वेरियस वेज में यहाँ पे जो है इन चीज़ों को जनरेट कर सकते हो। सो, हमारा आज का लास्ट स्टेप आता है formulation of conclusion and recommendations. So conclusion जो होता है एक स्टेटमेंट होती है where you will present the solution to the proposed problem based on findings of the investigation. So अपनी इन्वेस्टिगेशन से हमने लो, हम लोगों ने जो भी सॉल्यूशन फाइंड आउट किया था उसका एक प्रॉपर सॉल्यूशन यहाँ पे हम लोग प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। They are tied up to the question investigated. And यहाँ पे यही बात बोली गई है कि it should answer your hypothesis and research problem, कि जो भी हमने गेस किया था उसका फाइनल रिजल्ट जो है उसको यहाँ पे कंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पे ये भी बताया जाता है कि हमारा हाइपोथेसिस अगर मान लीजिए रॉन्ग है तो यहाँ पे हम कंक्लूड करेंगे कि ये हमारा हाइपोथेसिस रॉन्ग क्यों हुआ, ठीक है। दूसरे में अगर हमारा हाइपोथेसिस करेक्ट है तो हम यहाँ पे रीज़न देंगे कि ये करेक्ट है, इसके पीछे हमने ये ये स्टडी की थी तो हम लोग इस कंक्लूजन पे पहुँचे हैं, ठीक है। एंड ओवरऑल हमारी प्रॉब्लम का क्या कंक्लूजन है वो भी यहाँ पे ऐड किया जाता है। सो, ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आई होप ये सेवन कॉन्सेप्ट्स, ये सेवन स्टेप्स आप लोगों के बिल्कुल क्लियर हैं। सो, इसी पे बेस्ड अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को देने वाली हूँ, इसका आंसर आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। सो क्वेश्चन है, which of the following is the first step in the scientific method of problem solving. तो यहाँ पे scientific method of problem solving का सिंपल मतलब है रिसर्च, ठीक है। पहला है फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस या formation of hypothesis, awareness of the problem, collection of relevant information and verification of hypothesis, ठीक है। सो ये बहुत इजी क्वेश्चन हमने यहाँ पे ऐड किया है। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही स्टूडेंट्स। आई होप ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को बिल्कुल क्लियर है। इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहता है इस टॉपिक पे तो आप लोग कमेंट करके हमें बता सकते हो, हमारी टीम डेफिनेटली आप लोगों की हेल्प करेगी। So that's all for today. Thank you so much for watching this video.